तू ही मेरी शब है सुबा है तू ही दिन है मेरा तू ही मेरा रब है जहां है तू ही मेरी दुनिया हलो गाइस लकुम बैक टो गिटार लजेंड गाइस आज लोग तू ही मेरी सभय सौंग का कॉर्स और स्ट्रमिंग का लसन करेंगे इस वीडियो के साथ साथ आप इस सौंग को गिटार में प्ले करना फूरी तरीकी से सीख जाओगे गाइस मेरे साथ आगे भी जूरे रहने के लिए अपने स्क्रीन के रट कलर के सब्सक्राइब बटन पर प्रेस करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो साथ ही साथ बेल अकेन पर भी क्लिक कर दें जिससे की मेरे आने वाले वीडियो के नॉटिफिकिशन अब तक पहुंचते रहे हैं सबसे पहले मैं आपको सौरी कहना चाहता हूँ क्योंकि अभी बाहर बारिश हो रही है और बारिश का नॉइस आपको सुनने को मिल रहा है और बारिश का नॉइस थोरा साउंड क्वैल्दी को डिस्टाप कर रहा है So guys, मैंने फिर भी इस lesson को बनाने का सोचा है guys क्योंकि काफी आसान गाना है और पाच मिन्ट में अभी आप इस गाने को सीख जाओगे तो इस गाने को प्ले करने के लिए हमें पाच easy chords के ज़रूरत होगी guys सबसे पहला chord है A minor chord open then हमें चाहिए G major chord open then F major chord आप छोटा वाला F major पकड़ दो या फिर आप इस से भी छोटा वाला F major पकड़ सकते हो guys then हमें चाहिए E minor chord and then lastly D major chord और यह D major chord गाने में सिर्फ एक या दो टाइम के लिए यूज हो रहा है guys so D major chord हमें बहुत कम जगा में यूज करना है basically हमें इस गाने के लिए E minor, G major and F major इन तिन chords को ही यूज करना है okay guys so guys अभी बढ़ते हैं strumming pattern की तरफ और इस गाने का strumming pattern मैंने थोड़ा original से थोड़ा हट के रखा है guys ताकि यह सुनने में थोड़ा interesting लगे और यह strumming pattern भी आप लोगको मैं सिखा सकूँ okay okay so is strumming pattern कुछ इस तरह के का play होता है okay so मैं गाने के लाणन को play करके बताता हूँ guys कि मेरा रव है चैन्हा तूरी मेरी दनिया ऑगे इस टमटने कासे प्ले होगा suite हमें dar Undo करना है आउ कि एसे हमें गॉप tea करना है किस अब ईस अब्सक्रोग के करते वक्त हमें सेम टाइम में एक ड़ाउ खाला है पिश्टे में जश complement करना हैं और ये डाउब्सक्रोग हमें आराम से करना है औक सो कि दांओ अब दाउन दांदाउमे फिसके बाद हमें अगें दो दांग स्नो करना है घ्षराइब के दाँध टाूम भट मैं पार एक हैंट कर्ना है अब तो ये इस हो एक कम्पीत स्ट्रॉमिंग प्रेण की इस तरी दो आप दवागा वागा वुकिज अना वर काफी बढ़र स्ट्रॉमिंग प्रेण है आप इस स्ट्रॉमिंग पैन को जेतना जल्दी हो सके उतना जल्दी गिटार में शीख लो तो इस strumming pen के साथ आप लोग काफी थारे गाने भी प्ले कर सकोगे, काफी थारे difficult गाने भी आप इस strumming pen को साथ काफी आसनी से प्ले कर लोगे, तो इस strumming pen का जो original strumming pattern है इस गाने का वो कि इस तरीके का प्ले होता है, Okay, आप चाहो तो ये वाला strumming pen भी प्ले कर सकते होगा इस गाने के साथ, तो इस strumming pen के साथ मैं गाने का एकलानेख को प्ले करके बताता हूं कर तो इस मेरी शबल है, जुबा है तो इन है मेरा रख चाहन है, तो इस मेरी दोनिया कि वेंदें काफी एजी है किसे पेले हमें डाउं स्टोक करना है दाउं उसके बाद हमें तीन स्टोक करना है अप अप नाउं फिर इसके बाद हमें अगें 3 stroke कर नहींद, same up up down फिर आखिर में एक dwn up filler जो और ना बड़ेगा down up so down up down up up down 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 down up down up up down down तो आप गाने के साथ इन दोनों स्ट्रामिंग प्रेंट में से कोई भी एक स्ट्रामिंग प्रेंट चूज़ करके आप इस गाने को प्ले कर सकते हो या फिर आप इन दोनों स्ट्रामिंग प्रेंट को मैश करके भी इस गाने को कापी आसनी से प्ले कर सकते हो तो गैस अब इस गयाने का कॉर्स पोविशन और टाइमिंग की अंडरस्टेंडिंग के लिए मैं इस गयाने का कवर प्ले करूँगा और हमेशे की तरह मैं कॉर्स को स्क्रीन में डिस्प्ले कर दूँगा गैस ताकि आप लोग देख देख के मेरे साथ प्रेटिस कर सको तू ही मेरी शब है सुबा है तू ही दिन है मेरा तू ही मेरा रव है जहां है तू ही मेरी दुनिया तू ही मेरी दुनिया तू ही मेरा रव है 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 तू ही मेरा हांकों से बढ़के तुझे दिल ते मैंने लिखा तो बंदी करा है मेरे जीने की एक वाजा है तेरी हसी तेरी आदार औरोस है तेरी आदार औरोस है तेरी आदार औरोस है वेल गाज़ आचके इस वीडियो के लिए इतना ही और अगर मेरा इस वीडियो के लिए हलफुल रहा तो फिर आप लाइक बन में हित कर देना और साथी साथ इस वीडियो को शेर भी कर देना अपने फ्रेंज एन फैमिली तक और साथ ही साथ अगर हमारे चैनल पर आज आप नहीं आए हो गाईस तो फिर आप नीचे रैट कलर के सब्सकाइब पैटरन पर प्रेस करके हमारे चैनल को सब्सकाइब भी कर सकते हो और साइड में जो आपको bell icon दिया है गईज उसमें भी क्लिक कर दे उसमें क्लिक करने के बाद ही मेरे हर वीडियो के notification आपको regularly मिलते रहेंगे तो मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए शुबराते